Good morning students, this is Swati Rana और आज हम लोग 9th class की home science का 3rd chapter करेंगे and the name of the chapter is कारिय व्यवस्था तो हम इसमें सीखेंगे कि कारिय व्यवस्था क्या होती है उसको किस तरह सीखिया जाता है उसकी क्या importance होती है और उसका क्या effect होता है अगर हम कारिय व्यवस्था करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले कारिय व्यवस्था का मिनिंग देखते हैं क्या होता है इसमें दिया गया है कि ग्रह कारिय व्यवस्था का आर्थ है कि ग्रह के समस्थ कारिय इस परकार योजना बना कर किये जाएं जिससे सभी कारिय सुचारू रूप से संपन हो जाएं तता परिवार के धन समय वैश्रम की बचत हो सके। इस परकार ग्रह कारिय विवस्था के लिए ऐसा कारिय विभाजन किया जाए जो विभिन सादनों, सदस्य संख्या तता कारिय शंता के अनुसार हों। Means क्या हुआ कि ग्रह कारिय विवस्था का अर्थ। तो इसमें थ्री वर्ड्स होते हैं, एक ग्रह, एक कारिय वर एक विवस्था, यानि कि हमें विवस्था करनी है किस चीज के लिए ग्रह के कारियों को करने के लिए, यानि कि घर के कारियों को करने के लिए हमें एक विवस्था करनी है, उसमें ये देखना है कि हमारे घर में क् कारिये हैं उनको किस परकार से किया जाना है उन्हें किस समय पर किया जाना है उसके लिए क्या-क्या आवशक्ताएं होंगी किस तरह से हमें उस काम को करना है अगर उसमें कोई परिशानी है तो हमें उस काम को उस परिशानी को दूर करते हुए पूरा किस तरीके से करना है तो तो ये होती है ग्रह कारिये व्यवस्था यानि कि घर के कारियों को करने के लिए जो हम व्यवस्था करते हैं प्लैनिंग करते हैं वो नेक्स्ट इसमें दिया गया है कि ग्रह कारिये व्यवस्था का संबंद दो परक्रिया उसे होता है पहली है समय व्यवस्था और दूसरी है उर्जा व्यवस्था यानि कि जब हम ग्रह कारिय करते हैं तो उसमें दो परक्रियाएं हमें अपनानी होती हैं दो चीजों का हमें ध्यान रखना होता है पहली है समय व्यवस्था और दूसरी उर्जा व्यवस्था समय व्यवस्था क्या होती है कि हमें ये देखना होता है कि कोई कारिय किस समय पर किया जाना है उसके लिए निश्चित समय क्या है हम उसके लिए एक समय निश्चित करेंगे और हमें उस समय पर ही वो कारिय पूरा करना है तभी हमारे जो व्यवस्था है वो सही डंग से हो पाएगी उसके लिए चाहिए एक दिन का काम हो वो एक हफ्ते का हो एक महीने का हो उसको हम उस काम की अकोर्डिंगी डिवाइड कर लेते हैं नेक्स्ट है इसमें उर्जा व्यवस्था, उर्जा व्यवस्था क्या है, कि घर के जो लोग हैं, उसमें उनकी उर्जा जादा से जादा विये ना हो, जिस काम के लिए जितनी एनर्जी की जर्वत है, उसमें इतनी एनर्जी लोस हो, ऐसा ना हो कि हमें करने हैं दिन में दस का और हम सारे घर के लोग एकी काम में लग गए और वह से इतनी बूरी तरह लग गए कि हमें पता ही नहीं है उसमें करना क्या था और कैसे करना था हम सब एकी काम को करके ठक गए पता चला बागी के काम हमारे रह गई ठीक है तो इसमें ऐसा नहों मांसिक ठकान और शारिरिक ठक को किई ठीक है तो इसे क्या शरीर में उर्जा बनी रहती है और परिश्णम भी कम लगता है ताइम भी कम लगता ओकी निक इसमें कि दिया गया है कि ग्रह कारिये व्यवस्था का महत्व क्या है याई कि हम किसलिए उसका इस कारिये ग्रह ग्रहकारिये वभस्ता को इसमें दिया हुआ है कि जीवन में सरलमारा को प्राप्त करने के लिए यानि कि हमारा जुब्स जीवन है उसमें एक सійलता आये कारिये को कने काम में GS x 222 प्रॉइब यान की पूर्ति यानि कि हम ग्रह व्यवस्था किसलिए करते हैं किसलिए उसका महत होता है कि हमारे जो घर परिवार की आवशक्ता हैं उनकी पूर्ति हो सके दूसरा है घर परिवार के वातवरन को उत्तम बनाना यानि कि सभी लोग एक दूसरे से सोहार्थ पूर्ण और सहयोगात आप मक डंग से एक दूसरे की help करके हर कारीय को पूरा करें और कहीं पर भी तणाव नहीं कोई रोध की आशंका नहीं और परिवार का का कारीये है वो सदस्यों ने उत्तम ग्रह कारेयी व्यवस्ता को अपना लिया है तो जो कारीये है हमारे घर का वो सहीं डंग से पूरी तर करना यानि कि सही कितनी मैंनत लगेगी यह ना हो की एक ही वियक्ति को सारे काम दिये गए हैं कि वही घर के बाहर के सब काम करेगा जितने fl izquierdal कार्य होते हैं तो इसमें क्या होता है कि खाने विवाजन कर दिया जाता है कोई अच्छे से घर की सफाई कर लेता है तो साफ सफाई का काम उसे दे दिया जाएगा तो इसलिए सब का स्रम विभाजन कर दिया जाएगा यानि कि उनके कारियों का विभाजन कर दिया जाएगा नेक्स्ट है ग्रह व्यवस्था ग्रह अर्थ व्यवस्था में सहायक होती है कैसे सहायक होती है इसका विशेस महत्व होता है ग्रह अर्थ व्यवस्था को उत्तम बनाने की दस्टिकोंड से भी ग्रह व्यवस्था का उलेतनिय महत्व है यह परिवार द्वारा उत्तम कार्य व विवस्था भी सुचारो भनी रहती है तथा सामाने रूप से परिवार के मुख्यां परिवार के समग कोई गंभी आर्थि संकर उठ्पन नहीं होता है यानि कि羅 भी हमारे घर की आर्फ व्यवस्था है यानि हमारे घर की जो पैसो वाली कंडिशन है economical जिसको बोलते हैं, वो भी नहीं विगड़ती है, और कारिय सही डंग से हो जाता है, नेक्स्ट है, ग्रह कारिय विवस्था परिवार के सदस्यों के उत्यम स्वास्थे में सायक होती है, क्यों? क्योंकि हर किसी के इंट्रेस्ट के अकोर्डिंग उसको काम मिल रहा है, तो वो mentally be satisfied रहेगा, और हर व्यक्ति का शरीर चलता फिरता रहेगा, तो वो वैसे विश्वस्थ रहेगा, ठीक है? परिवार के रहेगा, इसकतर उन्हत्थ भनता है, जब भी हम कोई कारिय को करते हैं, तो उसको अगर एक योजना बना कर किया जाता है, तो हमेशा ही वो कारिय उत्तंधंक से होता है, अगर हम बिना planning के कोई काम करते हैं, तो वो उतना successful और इतना effective नहीं हो पाता, जितना कि ह planning के साथ करते तो वो हो जाता ओके next, इसमें दिया वुआ है ग्रह कार्यों का वर्गी करंड वर्गी करंड का मतलब होता है बांटना थीक है तो ग्रह कारिये यानि जो घर के कारिये हैं उनको कितने तरह से बाटा गया है समय की अनुसार तो इसको चार-पास तरह से वाटा गया है, पहला है दैनिक कारिये, दैनिक कारिये ऐसे होते हैं, दैनिक मतलब होता है परती दिन, डेली या फिर रोज, तो दैनिक रह कारिये क्या होते हैं, जैसे खाना बनाना, घर की साफ सफाई करना, और बहुत सारे काम कपड़े दोना, ये जो भी कारिये होते हैं ये दैनिक कारिये होते हैं ठीके यानि के जो कारिये हम रोज करते हैं उसके बाद है दूसरा सापता ही कारिये सापता ही कारिये क्या होते हैं जो हफते में एक बार किये जाते हैं ठीक है वन सीना वीक जो किये जाते हैं वो होते हैं सापता ही कारिये सापता ही कारिये में इसमें दिया गया है कि घर पर दूल सकने वाले कपड़ों को हम घर पर दूल देते हैं डेली डेली जो नहीं दूल पाते उन्हें हफते में एक बार जैसे घर के बिस्तरे वगेरा होते हैं यह गरम कपड़े होते हैं, जो dry cleaning वाले कपड़े होते हैं, वो हम हफते में एक बार भीजवा देते हैं, घर की नालियों की सफाई हफते में एक दिन हम कर लेते हैं, घर की अलमारियों की सफाई हमें एक दिन कर लेते हैं हफते में, और कपड़ों की अलमारी लगाना, विशे इस नास्ता या कुछ special बना लेना हफते में एक दिन संडे वाले दिन बच्चों को पाग घुमाने ले जाना आया movie वगएरा चले जाना हफते में एक दिन तो यह होते हैं सापता ही कारिय जो सपता में एक बार किये जाते हैं नेक्स इसमें दिया हुआ है मासिक ग्रह कारिय क्या क्या होते हैं जो महीने में एक बार होते हैं जैसे घर में महीने भर का राशन एक साथ आता है तो उसमें हम उसको घर के जैसे रसोई में डिबो में उनको बन करना है तो पहले हम डिबो को साफ करके उन सबको धूप में सु इसना यह सब काम आते हैं जो महीने में एक बार करते हैं और सफाई ने की जा सकती हो जहां पर डेली डेली वो सफाई भी हम अफते में एक बार कर लेते हैं जैसे स्टोर रूम की या बंडार ग्रेगी सफाई जहां पर स्टोरेज होता है next का require महिने भर का बिल्ट चुकाने किस चीछ का बिल अकबार का 1 महिने में एक बार आता है बिजली का पानी का मकान का किराया स्कूल की फीज तो यह सब काम हम महिने में एक बार करते और अकबार खाली बहुत लेँ सब कबाड़ी वाले को हर महीने बेचते हैं उसके बाद आता है वार्षिक ग्रह कारिए वार्षिक मतलब वर्ष में होने वाला एक सब्सक्तित ममोर्ष में एक सकाम होगे हैं घर की टूट फूट की मरमत होती है पुताईया, पेंट वगेरा, फरनिचर की मरमत, ये रोज रोज तो नहीं कराए जाते, तो ये साल में एक या दो बार ही होते हैं, दो बार भी नहीं साल में एक बार ही होते हैं, ठीक है, और पूरे घर की हम सफाई कर देते हैं, साल में एक बार जब ये कारे होता है, तो उसी खरीद कर उसका उचित भंडारन करते हैं तो यह सब कारियों होते हैं जो वर्ष में एक बार होते हैं लास्ट इसमें दिया गया है आकस्मिक ग्रह कारिये आकस्मिक बोलते हैं जो अचानक से हो जाए ठीक है ऐसे कारिये जो अचानक से हो जाए कौन-कौन से कारिये होते हैं मा मैनेज करना ठीक है वो सबी कारिय कैसे होते हैं आकस्मिक कारिय होते हैं नेक्स इसमें हेडिंग दी गई है कि कारिय वेवस्था को परभावित करने वाले कारक वो क्या-क्या कारक होते हैं क्या-क्या वो रीजन्स होते हैं जिनसे हमारे घर की कारिय वेवस्था परभावित हो हमारे घर की income को हमारे घर में कितना पैसा आता है ठीक है तो वह सब जो है हमारे घर में किस तरह से हम उसको यूज करते हैं योजना बनाकर करते हैं या ऐसी खुला कर्च कर देते हैं इस चीज़ का भी हमारे घर पर काफी असर पड़ता है कि घर किस परकार से चल रहा है नेक् बहुत बड़े परिवार के कारिये उतने उत्तम ठंक से नहीं हो पाते हैं, क्योंकि उनका इंकम सोर्स उसी साब का ना हो, तो पैसे की कमी आ जाएगी, ठीक है, इस तरह से अड़्चने आ जाती है, नेक्स्ट है इसमें सदस्यों का व्यवार जो हमारे घर के लोग हैं जितने भी उनका नेचर कैसा है उनकी इंट्रेस्ट क्या-क्या है वो हमारे घर की कारियों विस्ता को बिल्कुल एफेक्ट करती है अगर घर में अच्छे से लोग रहते हैं प्यार से रहते हैं एक दूसरे के help करते हैं एक दूसरे की देख भाल करते हैं एक दूसरे के कारियों में हाथ बटाते हैं तो हमारा घर automatically अच्छे ढंग से चल जाता है ठीक है next है परिवार कल्यान परिवार कल्यान से आश्ट्रे है कि परिवार से संबंदित सभी पक्षों को उत्तम यानि के अधिक उत्तम बनाने का परियास करना यानि के परिवार का कल्यान करना हमें इस तरह से अपने परिवार को लेकर चलना है कि उसके लेविल को हम डेवलप कर सके अगर आज हम सेकेंड लेविल पर हैं तो हम उसको फर्स लेविल पर सके ठीक है यानि कि हमारे जिस्से परिवार का तल्यान हो सके उसके बाद है उप्युक्त सादनों का प्रियोग हमारे गर में जितने भी शाधन होते हैं जैसे सिलाई मशीन हुई कपड़े दोने की मशीन हुई ओवन वगेरा हुए microwave हुए फ्रिज हुए अगर इनका प्रियोग करना हमें सही से आता है तो हमारा काम बहुत जादा easy हो जाता है अगर हमें इन सब साथनों का प्रियोग करना नहीं आता तो हमारे गर में होते हुए भी हमारे लिए useless होते है नेक्स्ट है इसमें कारिय विदी का अनुभव तथा ज्यान कारिय विदी यानि के कारिय करने का तरीका तो कारिय एक काम को कोई भी व्यक्ति के ढंक से कर सकता है जितने लोग होते हैं हर उस काम को अलग-अलग ढंक से करते हैं तो उसके लिए सही वि और अनूभ अगर किसी के बास हो उस काम को करने का एक बारмен पहले कोई काम कर चुका है तो दूसरी बार उसे करने में उतनी प्रोब्लम नहीं होती है ठीक है, लास्ट में आता है मुल्यांकन, क्या होता है, मुल्यांकन बोलते हैं कि जब हमने कारिय कर लिया है, उसके बाद हम ये देखते हैं, कि ये कारिय सफल हुआ, या ये कारिय सफल नहीं हुआ, अगर हुआ, तो किन कारणों से हुआ, अगर नहीं हो पाया, तो किन कारणो थपर परतिकूल परभाव डालने वाले कारत परतिकूल बोलते हैं उल्टा यानिके जिनका ओपोजिट इफेक्ट उल्टा इफेक्ट हमारे कारियों पर पड़े तो इसमें फर्स्ट फॉइंट है आवशक ज्यान इवं सूजबूज की कमी अगर हमें किसी कारिय को करने के लि सुईं भी नहीं है धागा भी नहीं ए तो वू काम हो ही नहीं पएगा ठीक है तो साधनों की कमी हो जाना भी हमारे कारियों पर औालते हैं तो घर automatically अच्छे से नहीं चल पाता है उसमें काम भी डंक से नहीं हो पाते है जिसका जो मनाई वो कर देता है ठीक है होता है जिसका जुकार्यों होता है उसको कारिये दिया जाना चाहिए नैच्स Adapt दो एक सुबह से काम कर रहा है ये उस आयक की चो इनकम जो वे उसको पति कमा डा रहा हो रहा है फ्क्सक्राइब गर लारी हो नेक्स्ट है मकान आवशक्ता अनुसार हो यानि कि इतना बड़ा हो कि उसमें पती-पत्नी को एक कमरा मिल सके परिवार के लिए कम से कम एक इसनान घर हो एक सोचारले हो एक प्रथक्षत तथा एक कमरा आवश्य होना चाहिए तो इतना घर जरूर हो जिसमें की ल महिलाओ का होता है और महिलाओं अगर घर को सही डंग से चला बाती हैं अगर हमारी मम्मी ही घर को सही डंग से नहीं चला पारी अगर वो ही अपने काम सही डंग से नहीं कर रही है तो फिर घर में कोई भी नहीं करेगा ठीक है तो महिलाओं पर घर का सबसे ज़्यादा कारि प्रेणना की बावना मतलब motivate करना यानि कि बड़े हमारे घर के इस तरह के कारिये करें कि हमारे चोटे बच्चों को घर के चोटे बच्चों को उससे कुछ प्रेणना मिल सके वो उससे कुछ सीख सके नेक्स्ट इसमें आता है ग्रह कारिये वेवस्था में ग्रहनी का इस्थान और कर्तव्य ग्रहनी होती है जो हमारे घर की में लेडी होती है तो जब ग्रह कारिये वेवस्था होती है तो हमारे घर की ग्रहनी का उसमें क्या-क्या इस्थान होता है और क्या-क्या उसके कर्तव् सिर्फ लेडी कर सकती है उसके बाद is संबंदियों का व्यावार सुकद्वातावरण का निर्माण, अर्थववस्ता को सूदरड बनाना, ये सब काम होते हैं, हमारे घर की लेड़ी के, जो मेन लेड़ी होती है, आफशक वस्तों की खरीददारी करना, उनका संडरक्षन करना, अनाफशक वस्तों को ना खरीदना जो एक्स्टर के खर्चे हैं उन पर बिना मतलब खर्च ना करना जितना जरुवत हो उतना ही खर्च करना और उसके बाद होता है माता के रूप में जो एक और रोल होता है हमारे घर की लेडी का वोता है माता के रूप में नेक्स्ट इसमें दिया गया है समय अर्थ एवं श्रम की बचत के सायक उपकरण, यानि के जिनसे ऐसे उपकरण, ऐसे इंस्रुमेंट्स जिनसे हमारा समय भी बचे, हमारा अर्थ यानि के धन भी बचे, और श्रम यानि के हमारी मेहनत भी बचे, तो वो क्या-क्या होते हैं सा मानवी है या फिर भोतिक और मानवे साधन जो हमारे पडिवार के सदस्य होते हैं ठीक है तो भोतिक साधनों में इसमें दिखाया गया है गया से स्टोव इससे हमारा काम एजी हो जाता है बत्तियों वाला स्टोव बिजली वाला चूला इन सब से हमारा काम एजी हो जाता है और बिजली की केदली बरतन दोने की मशीन खाना बनाने की मशीन ये सब चीजे अगर हो जिस जगा पर उस जगा पर उनका काम बहुत एजी से हो जाता है और उसमें समय की धंकी और श्रम की बचत हो जाती है इसमें क्या ओने चाहिए ज्ञान इसमय कार्या करने की जो काम उनको दिया जाए रूची इन्पराब चाहिए काम को करने के लिए नेक्स्ट है मनुवरती यानि कि मनुवरती का मतलब है हमारे मन की जो सोच होती है हमारी जो सोच होती है वो सब की अलग-अलग होती है कुछ किसी भी परिस्तिती में ढल जाते हैं हमारे घर के कुछ लोग परिस्तिती में नहीं ढल पाते हैं तो व सबी होना कर सके लास्ट में यह एवम श्रम के बचाओं के उपाई या निकि समय और श्रम किस तरह से हम बचा सकते हैं इस में कुछ दे गया है..? इसमें दिया गया है कि जो एक साथ पर्योग में winners体 कर से हों एक साथ रखें जैसे कपड़े दोने की स्थान पर साबन हो नेल हो बाल्टी हो टब हो ब्रश हो तो इससे हमारा समय बच जाएगा श्रम बच जाएगा और हमारा काम भी सही डंग से हो जाएगा नेस्ट है मेज कुछ सी स्टूल की उचा इतनी हो कि सब लोग उस पर बैट कर या खड़े को और सही से काम कर सके एसनाओं की बच्चे की चेर पर बैटी नहीं पा रहे इतने हूचे हैं या चेर इतनी चोटी बनी हुए हैं कि उन पर बड़े नहीं बैट पा रहे हैं और उसके बाद है इसमें रोसोई के बर्तनों को प्योग सही से धगए मतलब जिस तरह से हमारे घर में रोसोई के बर्तने इस्तेमाल होते हैं उसी क्रम में वो लगे होने चाहिए गिलास एक जगे लगे होने चाहिए चम्मच एक जगे लगे होनी चाहिए कटोरिया एक जगे हो सके और उसमें ज्यादा कार्य करते समय उन्हें अदिक बैठना उठना चलना ना पड़े कोई बैठने का काम है तो उसमें सारी चीजे बैठने की जगह रखी होनी चाहिए यह नहीं कि बार-बार खड़ा ओकर कोई समान हमें लेना पड़ रहा है ठीक है तो यही थे हमें इसमें कुछ ऐसे उपकरन बताई दिये गए थे बिजली की मसीन कपड़े दोने की मसीन जिन से काम करना आसान हो जाता है उसके बाद है कि ज़्यादा हम जब खड़े होते हैं बैठती है तो बार-बार क्या होते है में जल्दी थकान होने लगती है बरतन माझते समय कपड़े दोते समय भी जुक कर या उचक कर ना बैठना पड़े इस तरह कि हमारी विवस्था हो या टो खड़े होकर हमाज almonds रहे हैं तो खड़े होकर वही पर पानी की विवस्था ह हो साभुन की विवस्ता हो और बचन रखने की विवस्ता हो यह ना हो कि बरतन हम खड़े हम खड़े अकर दो रहे हैं और पानी नीचे से बार बार उपर लाकर उनको धो रहे---- तो सारी विवस्ता सईडंग् से होनी चाहिए ठीक है historically मैं आपको बेजोंगी तो यह सा पॉइंट्स आप अच्छे से पढ़ लेंगे और इसी के साथ हमारा चैप्टर फिनिश होता है थैंक यू